You all in the greet you all in the name of Jesus. प्रभु यीशु मसीह के प्यारे और मीठे नाम में आप सबको जय मसीह की। अ, मैं सबको शलोम कहती हूँ और प्रेज द लॉर्ड कहती हूँ। मैं इस मौके के लिए परमेश्वर का धन्यवाद करती हूँ अ, इस वक्त के लिए जो पास्टर जी ने मुझे अ, सुबह बोला कि आपको प्रीच करना है। I was like don't know what to say, क्योंकि मैं हमेशा एडवांस में प्रिपेयर करती हूँ, पर प्रभु का एक वचन था मेरे पास जो मैंने रखा था, मैंने अपने लिए रखा था, वही मैं आज आपको शेयर करूँगी। और आज का जो मेरा वचन है वो ये है कि हम अपनी आत्मा को, हमारे स्पिरिट को कैसे डिसिप्लिन करें। वैसे तो हम सब सुनते आए हैं पास्टर जी हमें रोज, मतलब बाइबल जो है वो पूरी स्पिरिट को कैसे डिसिप्लिन, मतलब हमारी आत्मा को कैसे तैयार करना है उसके ऊपर ही डिपेंड है। क्योंकि जब हम मर जाएँगे या जब हम इस धरती की जर्नी को जब हम फिनिश करेंगे, तब अगर हम परमेश्वर के आगे सिर्फ और सिर्फ आत्मा में खड़े रहेंगे, इन द स्पिरिट, जैसे कि हमने अभी वर्शिप की है, ट्रूथ एंड स्पिरिट में हमने वर्शिप की है, जितने डिक्लेरेशन हुए हमने कुछ नहीं देखा है, लेकिन वो सब आत्मा में हमने किया है। हालाँकि हमें इस जिस्म की जरूरत है, क्योंकि हमारी विजिबिलिटी सिर्फ इस जिस्म से है, और यीशु मसीह ने इसीलिए इस जिस्म में जन्म लिया था क्योंकि ये भी जरूरी है। और इसीलिए परमेश्वर ने हमें भी वो हक दिया कि हम भी यीशु मसीह की तरह उसके नाम में उसकी अथॉरिटी के साथ जिए। और जो वादा यीशु मसीह ने किया है कि तुम मुझसे भी बड़े काम करोगे, और वो करने के लिए हमें भी इसी अवतार में रहना है, हमारे ह्यूमन स्पिरिट में रहना है, लेकिन हमें होली स्पिरिट के साथ कोलैबोरेशन में वो काम करना है जो प्रभु यीशु मसीह ने हमारे लिए रखा है। तो मैं आज जो बाइबल का वचन है हम सब जानते हैं, हम सब जानते हैं अच्छा क्या है बुरा क्या है, क्योंकि जब परमेश्वर ने हमें बनाया तो हमें एक कॉन्शियस दिया, एक अंतरात्मा दी है हमें जो भलाई और बुराई दोनों को जानती है। जैसे जब एक कंप्यूटर सिस्टम होता है, जब भी इस, इसमें वायरस या कुछ आता है वो तुरंत उसको रिएक्ट करता है, या कुछ भी, कुछ भी अंदर आता है वो हमें अलर्ट करता है, क्योंकि उसके अंदर कुछ तो गलत हो रहा है। वैसे ही प्रभु यीशु मसीह ने हमारे अंदर भी हमारी अंतरात्मा एक मॉरल एथिक्स रखा है ह्यूमन बीइंग के अंदर, कि जब भी इंसान कुछ भी गलत करता है वो सबसे पहले सुनता है कि आ, तुमने सही किया है या गलत किया है, तुम राइट हो या तुम रॉन्ग हो, और इंसान खुद जानता है। वो अपने आप को ये कहता है वो कंफ्यूज है, क्योंकि वो उस आवाज को सुनना नहीं चाहता, वो अपने आप को कंफ्यूज करता है। इसीलिए वचन ये कहता है कि जो मा-, जो सत्य जानते हुए भी उस पर नहीं चलता है वो अपने आप को मूर्ख ठहराता है, क्योंकि उसकी आत्मा उसको कहती है, वो खुद अंदर से जानता है कि उसने क्या डिसीजन लिया है, उसने उसके, उसने क्या काम किया है। तो आज का मेरा जो कलाम है वो आपके लिए नया नहीं है कि हम अपनी आत्मा को, हमारे स्पिरिट को कैसे हम डिसिप्लिन करें। मैं, मैं खुद बाकी जितने प्रभु के सेवक आते हैं उनको मैं सुनती हूँ और मैंने खुद ने उन्हीं पे से सीखा है। मैं, अ, पास्टर हिगिंस जो है मैंने उनसे ये कलाम सुना था, और मुझे बहुत अच्छा लगा था, तभी मैंने इस कलाम को तैयार किया था कि अपने स्पिरिट को कैसे डिसिप्लिन करें, किस तरह से अपने स्पिरिट को तुम ट्रेन कर सकते हो। वैसे तो हमारा स्पिरिट ऑलरेडी ट्रेन है, क्योंकि परमेश्वर ने जो बनाया है उसमें कोई खराबी नहीं है, पर जो हमारा जिस्म है वो स्पिरिट के अगेंस्ट काम करता है। सो बेसिकली ऐसा है कि हम अपने बदन को कैसे ट्रेन करें कि वो स्पिरिट के मुताबिक चले। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि बदन हमारा कभी सहम जाता है, लेकिन जब हम आत्मा को सुनते हैं और जब हम आत्मा, पवित्र आत्मा से चलते हैं, होली स्पिरिट से, पाक रूह से चलते हैं, तो हम कभी नहीं गिरते। और कभी हम रॉन्ग डिसीजन लेते हैं, लेकिन we know कि हम कहाँ पे गलत है, क्योंकि प्रभु का वचन हमें ये बात सिखाता है। और अम, सबसे पहले जो है, जो उसमें ऐसा है, रूल्स है, रूल्स तो बहुत सारे हैं, क्योंकि पूरा पूरी बाइबल जो है वो रूल्स है, और वो रूल्स के हिसाब से तुम्हें ब्लेसिंग मिलती है या कर्स I can't say, क्योंकि यस बेसिकली it is, क्योंकि सजा मिलना या किसी चीज में फंसना एक अम, एक रिलीजियसली ये टर्म है कि कर्स है। यस, तुम फंसते हो और जब तक तुम उसको कन्फेस नहीं करते तुम निकल नहीं पाते, क्योंकि जो जो व्यवस्था की जो पुस्तक है, जो बाइबल है, वो ब्लेसिंग के ऊपर आधारित है, क्योंकि वो वो लॉ, वो जो है, जो गलत है वो गलत है, जो सही है वो सही है, बीच का कोई रास्ता नहीं है। सो या तो तुम फेवर को, ब्लेसिंग को पाओगे, या फिर तुम उस सजा को पाओगे जिसमें तुम्हारी फेवर अट, अटक जाएगी। तो ऐसा है कि अगर कीचड़ में पाँव रखोगे तो तुम्हारे पैर गंदे ही होंगे, लेकिन अगर साफ पानी में या साफ जमीन पर पैर रखोगे तो तुम्हारे पाँव गंदे नहीं होंगे। ये एक सिंपल प्रिंसिपल है। सो प्रभु का जो वचन है वो हमें साफ और हमें पवित्र होना सिखाता है। इसीलिए हमें हमारे बदन और हमारे आत्मा में एक प- हो- होके पवित्र आत्मा में, होली स्पिरिट में चलना है। और उसके लिए हमें सबसे पहले जो करना है वो है मेडिटेशन। इंसान अगर किसी चीज से स्ट्रगल करता है तो वो है मेडिटेशन, क्योंकि उसको बैठना नहीं है। आज का जमाना ऐसा है, टच एंड गो, फोन के ऊपर टच करो और सब कुछ आ जाता है। यूट्यूब आ जाता है, ऑनलाइन ऑर्डर्स आ जाते हैं, अमेज़न आ जाता है, कॉन्टेक्ट्स आ जाते हैं, पिक्चर्स आ जाते हैं, मतलब ask and you will get it, just touch. इसीलिए अब इंसान में वो पेशेंस नहीं रहा कि वो बैठे वो पढ़े। मतलब अब तो लोग बाइबल भी आ, फोन से पढ़ते हैं। वो अब मैंने देखा है कि जब हम चर्च में जाते हैं लोग बाइबल भी कैरी नहीं करते, वो ये कहते हैं कि मेरी बाइबल मेरे फोन में है, विच इज नथिंग रॉन्ग. पर क्या तुम्हारी बाइबल के अंदर वो सब कुछ है जो फोन के अंदर है?
नहीं है, क्योंकि प्रभु ने बोला है कि ना अंदर कोई कुछ डाले या अंदर से कोई कुछ निकाले। तो फिर हम फिर क्यों हमारे चर्च में या हमारी पर्सनल यूज के लिए हम अपनी बाइबल को यूज नहीं करते? मैं ये नहीं कहती जो लोग यूज करते हो गलत है, क्योंकि टेक्नोलॉजी हमारे लिए है, हमारे लिए इन्वेंशन हुआ है। मैं मेरे सारे ट्यूब यूट्यूब के आ, मेरे मैसेजेस है, वीडियोस है, वो सब देखती हूँ, लेकिन मेरी पर्सनल रीडिंग मैं अपने बाइबल से करती हूँ, क्योंकि फिर वो सिर्फ और सिर्फ बाइबल है। ऐसा नहीं कि उसमें व्हाट्सएप आता है या फेसबुक आता है या what ever it is, मुझे कोई डिस्टर्ब नहीं करता। सिर्फ उसमें पाखरू आते हैं, होली स्पिरिट आते हैं, फादर गॉड आते हैं, स्वर्ग की बातें आती है, एंजल की बातें आती है, it's just complete Bible. So जब मैं अपने मेडिटेशन में रहती हूँ, I discipline myself and I use, मैं अपनी खुद की बाइबल यूज करती हूँ। मैं टेक्नोलॉजी यूज करती हूँ यूट्यूब के लिए और वो सब। सो बट मैंने अपने आप को ये डिसिप्लिन किया, क्योंकि हम डिसिप्लिन के ऊपर बात कर रहे हैं। जब मैं कुकिंग करती हूँ तब मैं मेरा फोन फुल्ली इस्तेमाल करती हूँ कि मैं मैं रेवलेशन को मैं देखती हूँ, पढ़ती हूँ, मैं आ, मैं मूवीज देखती हूँ दानियल की या कोई भी, या फिर मैं बाइबल के कोई भी एक चैप्टर को चलाती हूँ और बार बार उसको सुनती हूँ, क्योंकि मुझे आ, काम भी करते हैं, बच्चे भी है, दूसरी भी जिम्मेदारी है, तो मैं उस वक्त का टेक्नोलॉजी के साथ पॉजिटिव इस्तेमाल करती हूँ कि मैं मैं एफिशियन को चलाती हूँ, जो ऑडियो बाइबल है वो सिर्फ ट्वेंटी मिनट का है, तो मेरा जब कुकिंग होता है मैं चार पांच बार एफिशियन को सुन सुन के मैं पूरी अपने आप को भर लेती हूँ। जब मेरा काम खत्म होता है तब मैं पूरी वचन से भरी हुई रहती हूँ, मेरा काम भी फिनिश होता है। और इसके बाद जब मैं मैं जाती हूँ दुआ में, I am full of word, क्योंकि वचन ये कहता है सुनने से ईमान पैदा होता है। और मैंने मैं मैं अपने क्योंकि मैं अपने वक्त को स्मार्टली यूज करना चाहती हूँ, इसीलिए मैं जब कुकिंग करती हूँ या मैं ड्राइविंग करती हूँ, मैं चाहती हूँ कि मैं उस टेक्नोलॉजी का उपयोग करूँ और मैं बाइबल को सुनती रहूँ। बाइबल को सुनते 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 कलाम को मैं अंदर डालती हूँ, मेरा विश्वास जगता है। और हो सकता है जैसे ही मैं जाती हूँ मुझे कोई ना कोई मिलता है जिसको प्रार्थना की, दुआ की जरूरत है। I am ready because on the way I train myself. जब मैं कुक करती हूँ I am train myself. तो मैं मैं सब सब मैं सब अपना रेडी रखती हूँ कि मैं प्रभु के साथ चलूँ, चाहे मैं अपना काम करती हूँ या प्रभु का काम करती हूँ। सो डिसिप्लिन बहुत जरूरी है कि किसके साथ तुम चलते हो, क्योंकि जिसके साथ तुम चलते हो तुम उसी को फॉलो करते हो, उसकी तरह बनते हो। मैं वचन के साथ चलती हूँ और मैं मैं चाहती हूँ मैं यीशु की जैसे बनूं। ऐसा नहीं है कि मेरे में एक गलती नहीं है, मैं रॉन्ग डिसीजन नहीं लेती हूँ, होता है, पर फिर मुझे आसानी होती है अपनी गलतियों को पहचानने में और अपना रास्ता प्रभु के साथ बनाएं, क्योंकि या तो प्रभु आ जाएंगे या मेरा वक्त खत्म होगा, कहीं ना कहीं तो ये एंड आएगा।
ऐसा नहीं है कि सब लोग जिंदा रहेंगे जब तक यीशु मसीह आएँगे। किसी की जर्नी यीशु मसीह के आने से पहले खत्म होगी और वो कब्र में से उठेंगे, कोई कोई जिंदा रहेंगे और प्रभु के साथ जाएँगे। पर हमें दोनों तरफ से अलर्ट रहना है, क्योंकि गाड़ी छूटेगी तो नुकसान बराबर का है। यीशु मसीह हमें खो देंगे और हम यीशु मसीह को खो देंगे। अब ऐसा है कि यीशु मसीह के साथ तो जितने बाइबल के कैरेक्टर्स है जो प्रभु के साथ चले वो सब होंगे, पर अगर हम अगर नरक में चले गए, हमारे साथ वो कोई भी नहीं होगा जो प्रभु के साथ चले थे, प्रभु भी नहीं होंगे और हम उनके साथ जाएँगे जिसके साथ हम चले हैं। सो बी केयरफुल। वचन ये कहता है कि जागते रहो और दुआ करो। तो जरूरी नहीं है कि हम आधी रात को ही उठ के दुआ करें। वचन कहता है हर पल दुआ करते रहो, हर पल वचन को याद करते रहो। और इसीलिए इज़राइल को प्रभु ने ये कहा कि तू अपने लोगों को ये बोल कि व्यवस्था की ये पुस्तक तेरे मुँह से अलग ना हो। चाहे हम आजकल के गाने ना गाए, चाहे हम दूसरों की टेस्टिमनी ना सुने, लेकिन प्रभु की जो बातें हैं, मतलब बाइबल इटसेल्फ तुम्हारे मुँह से नहीं अलग होनी चाहिए। कोई भी फैंसी किताबें हम नहीं पढ़ेंगे तो भी चलेगा। इसलिए मैं हमेशा ये चाहती हूँ कि मैं ऑडियो बाइबल रखती हूँ कि मैं बाइबल को ही सुना करूँ, ताकि मुझे कोई गुमराह ना करे। बाइबल ये कहती है कोई तुम्हें गुमराह ना करे। गुमराह वही होता है जो ट्रेन नहीं होता, जो डिसिप्लिन नहीं होता, क्योंकि उसको पता ही नहीं उसको कहाँ जाना है। बहुत सारे आजकल के यूथ डिस्ट्रॉय हो रहे हैं, आजकल के यूथ सब वो ये बोलते हैं कि हम आजकल के बच्चे हैं। प्रभु की नजर में कोई भी आजकल का नहीं है। प्रभु की नजर में प्रभु ने सबके लिए जान दी है। आज की पीढ़ी हो या कल की या आने वाली या कोई भी हो, हो सकता है लोग स्पेस में जाके रहने लगे। अब स्पेस में तो शैतान पहले से रहता है, एंजल्स रहते हैं। That doesn't mean कि कोई आजकल जाके रह रहा है। That doesn't mean. प्रभु ने ये कहा कि बी वॉचफुल, बी वॉचफुल कि तुम्हारा ताज कोई ले ना जाए। और अगर ताज को बचाना है तो बाइबल के साथ चलना है, वचन के साथ चलना है और सिर्फ और सिर्फ वचन के साथ चलना है। तो ये बात बहुत जरूरी है कि आप वचन को पढ़ते रहो। कोई बोलेंगे बाइबल बहुत पुरानी है, लोगों ने ये किताब लिखी है, यूट्यूब पे ये टेस्टिमनी आई है। यूट्यूब ट्विस्ट हो सकता है, टेस्टिमनिया फैंसी हो सकती है, लेकिन वचन जो मोजेस ने लिखा था, मूसा ने जो लिखा था, जब उसको प्रभु ने बोला था और सिनाई पहाड़ पे जब उसने पहले पाँच पुस्तक लिखे थे और पौलुस ने जो लिखा था, वो आज तक वैसा का वैसा। और बाइबल ये कहते हैं कि प्रभु का वचन कभी नहीं बदलेगा, चाहे कितनी भी पीढ़ियाँ आ जाए। तो इसका मतलब ये नहीं अगर कोई पानी पे चलने लगता है, क्योंकि बाइबल का वचन ये कहता है हमें रेवलेशन जो प्रकाश की पोथी जो है या प्रकटीकरण जो रेवलेशन जो है वो क्या कहती है कि अंत दिनों में ये होगा कि मूर्तियाँ भी बोलने लगेगी।
अब तब लोग मूर्तियों पे विश्वास करेंगे कि बाइबल तो यही कहता है कि मूर्तियाँ कुछ नहीं है। हम ये बोलते हैं मामूद कुछ नहीं है, हमारा खुदा जिंदा है, जो बोलता है, जो जागता है, जो सोता नहीं है। मामूदों भी बोलने लगेंगे और लोग गुमराह होंगे, और वो ये लोग वो गुमराह होंगे जो फैंसी बातों पे विश्वास करते हैं, जो यूट्यूब के जो बाइबल्स है वो एडिट हो सकते हैं। सो do not, अपने बच्चों को भी सिखाए कि वो सिर्फ और सिर्फ बाइबल को पढ़े, बाइबल पे विश्वास करे। जो वचन लिखा गया है वो कभी नहीं बदला जाएगा। लेकिन यूट्यूब एडिट हो सकता है, ऑडियो बाइबल एडिट हो सकती है, जो बाइबल हम लोग गूगल पे मिलते हैं वो एडिट हो सकते हैं, but the written one will never go change. अपने बच्चों को आप बिठाए और उनको बोले कि आप वचन को पढ़े, वचन को सुने। सुनना ही है तो कान में पूरे दिन मैं अपना ब्लूटूथ हमेशा चार्ज रखती हूँ, क्योंकि मुझे टेस्टिमनी सुनना अच्छा लगता है, मुझे, मुझे ऑडियो बाइबल सुननी अच्छी लगती है। पर ये कब है? जब मैं अपना बाइबल कैरी नहीं कर सकती, जब कुकिंग करती हूँ, ड्राइविंग करती हूँ, मैं सही इस्तेमाल करती हूँ। और हमें स्मार्ट रहना, चौकन्ना रहना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर शैतान आ जाता है टेक्नोलॉजी में, कोई भी चीज में, वो सिर्फ मारने, चोरी करने और तोड़ने आता है, सिर्फ और सिर्फ। सो जागते रहो। हम अपने घर में चारों ओर लॉक लगाते हैं, क्यों? ताकि चोरी ना हो। तो आत्मा के ऊपर क्यों नहीं? अपने अपने स्पिरिट को ट्रेन करें। मेडिटेशन का एक वक्त रहता है, एक उम्र रहती है, और वो प्रभु हमें देते हैं। जैसे ये वक्त है, एक ठहराव आया था, जैसे कोविड का वक्त था, कई लोगों ने उसका अलग-अलग तरीके से इस्तेमाल किया। किसी ने गार्डनिंग की, किसी ने हाउस पेंटिंग की, किसी ने प्रोबेबली मतलब पता नहीं क्या किया। हम लोगों ने Glory Prayer Ministry पे हमारा, हमारी एक जर्नी शुरू की। आज इसका एक साल बीत गया, लेकिन हम कितना बढ़े, जो प्रोफेसी को हम नहीं जानते थे, हमने कभी प्रॉफिट को लाइव नहीं देखा था, हमने वो देखा है, हमने टेस्टिमनीज को सुना है, अपनी टेस्टिमनी, हमारी टेस्टिमनी, आपकी टेस्टिमनी, हमारे परिवारों की टेस्टिमनी, हमें ब्रेक थ्रू मिला है, हमने बहुत कुछ सीखा है, और ये सिर्फ और सिर्फ वचन से हुआ है। और हमें कितनी लाइव वर्शिप मिली है। ब्रदर हमेशा हमारे लिए अवेलेबल रहते हैं, उनके छोटे-छोटे बच्चे हैं, दो-दो घंटे हमारे लिए गाते हैं। पास्टर कैमरन, उनके बच्चे कितने छोटे हैं, वो उनको छोड़ के, भूखा प्यासा छोड़ के हमारे लिए दुआ करते हैं। और सब जो प्रेयर वॉरियर्स है, हर एक मतलब अलग-अलग मुल्क से हम आके बैठते हैं, हम सब कहीं ना कहीं अपना हिस्सा लेते हैं। और हम ये सब, ये सब जब हम प्रभु के आगे खड़े होंगे, जब बाइबल में लिखा है कि एक दिन हिसाब होगा कि तुमने क्या क्या किया है, ये सब हम एक बड़ी सी स्क्रीन पर देखेंगे। हम सब अपने आप को वहाँ पे देखेंगे कि हमने इस वक्त में, कोविड ईयर में हमने क्या किया था, कौन क्या कर रहा था, कौन इस वक्त में कहाँ कहाँ था। सिर्फ वो ही नहीं, जब से हम पैदा हुए हैं और जब तक हम प्रभु में सो नहीं जाएँगे फिर से उठने के लिए, तब तक की सारी बातें, इवन ख्वाब में भी हमने क्या क्या देखा है, वो सब प्रोजेक्ट होगा, सबके आगे होगा।
लेकिन सिर्फ उन्हीं के गुनाह छुपेंगे जिन्होंने प्रभु से ये कहा है, प्रभु मुझे माफ कर दे। और वचन ये कहता है कि मैंने तेरे गुनाह को माफ किया है और मैंने उसको पोंछ डाला है, क्योंकि वचन ये कहता है, यशायाह में लिखा है कि तू मेरे साथ बात कर, तेरे पाप चाहे किरमजी रंग की क्यों ना हो, मैं उसको मिटा दूंगा और सफेद कर दूंगा। उनके ही पाप छुपेंगे और, और मिटाए जाएंगे जिन्होंने प्रभु के साथ एक वादा किया है कि अब से हम ये नहीं करेंगे, प्रभु तू हमारा खुदा है और हमने तुझे माना है, तूने हमारे लिए जान दी है। क्योंकि जो लोगों ने प्रभु से माफी मांगी है उनको मरने की जरूरत नहीं, क्योंकि उसी के लिए यीशु मसीह आए थे कि हमें सजा ना मिले, हमें जीवन मिले और हम वो जीवन जिएंगे जो आदम और हवा जीते थे परमेश्वर के साथ। और ये बहुत बड़ा वादा है। और वक्त इस तरह बीत चुका है कि हमें से कोई लोग, मेरी अपनी बात करूं को, तो मैं I am forty five, मैं पैंतालीस साल की हुई हूँ, मैं और पैंतालीस साल परमेश्वर की कृपा से जीऊंगी तो भी मैं नब्बे साल की हो जाऊंगी। उसके बाद तो या मुझे जाना है या प्रभु यीशु मसीह को आना है। वक्त सबका ठहरता नहीं है और किसके पास कितना वक्त है वो भी कोई नहीं जानता। जिस तरह से यीशु मसीह का आना कोई नहीं जानता, वैसे तुम्हारे जीवन की पुस्तक में तुम्हारे दिन कितने लिखे हैं वो यीशु मसीह के अलावा कोई नहीं जानता। तुम्हें कितनी जिंदगी बख्शी गई है वो सिर्फ यीशु मसीह जानते हैं। और जो लोग अपनी मौत से पहले मरते हैं वो वो लोग हैं जिन्होंने होली स्पिरिट की आवाज को नहीं सुना, जिन्होंने अपने स्पिरिट को डिसिप्लिन नहीं किया, वो उनकी बातों में आ गए और उसी के एक्सीडेंट में फंस गए और उनकी किताब वहीं पे बंद हो गई, क्योंकि उन्होंने ये तय किया कि हम इसी के साथ जाएंगे और वो कम मौत में मरे, अपनी मौत आने से पहले मरे। लेकिन कई लोग ऐसे थे जिन्हों, जिनको प्रभु ने वो मौका दिया कि उन्होंने मरते वक्त यीशु को कबूल कर लिया, चाहे वो अपने वक्त से पहले में, और यीशु ने उनको उठा लिया, क्योंकि वो उनको फिर प्रभु ने एक चुनौती दी कि क्योंकि इंसान की आखिरी सांस तक हंड्रेड परसेंट उसकी अपॉर्चुनिटी रहती है कि या वो स्वर्ग में जाएगा या नर्क में, और स्वर्ग में जाने के हंड्रेड परसेंट चांसेस है। अगर लास्ट ब्रेथ पे भी अगर कोई बोल दे प्रभु मुझे माफ कर, जिस तरह से वो चोर मरा था, वो चोर का एग्जाम्पल कोई ऐसे ही नहीं था। यीशु मसीह को सिर्फ अकेला भी मार सकते थे। He was a very big case. प्रभु यीशु मसीह का जो केस था वो बहुत बड़ा था, बट पर्पसली परमेश्वर ने वो हमारे लिए किया कि वो चोर का भी यीशु मसीह के आजू बाजू में होना। वो हमें क्या बताता है कि गॉड is so good, हमारा परमेश्वर इतना भला है कि इवन इंसान अपनी आखिरी आखिरी पल में, आखिरी लम्हे में भी बोल दे कि प्रभु मुझे माफ कर दे, फिर भी प्रभु रेडी है, क्योंकि सिर्फ बोलने की देरी है। क्योंकि बाइबल ये कहती है जो भी अपने मुंह से कबूल करेगा, ये एक प्रिंसिपल है, अगर हम ये चूक जाएँगे किसी को कहना, तो शायद वो बंदे, बंदा या वो बंदी या वो शख्स चूक जाएगा माफी मांगने से, और शायद वो सिर्फ एक ही कदम हो सकता है स्वर्ग से दूर, पर वो हमेशा के लिए दूर हो सकता है। मैं अपने बच्चों को हमेशा ये कहती हूँ, सोने से पहले, तुम्हारी आँख बंद होने से पहले मेक श्योर कि तुम्हारा दिल प्रभु के साथ सही है या नहीं। हो सकता है रात को यीशु आ जाए या रात को तुम्हारी मौत आ जाए या रात को कुछ भी हो सकता है। कब कहीं ऐसा ना हो कि तुम पीछे रह जाओ या फिर तुम कभी ना उठो। हमेशा हर पल ये चेक करो, चेक ऑन योरसेल्फ कि तुम प्रभु के साथ हो या किसके साथ हो, क्योंकि शैतान कभी भी नहीं चाहेगा कि तुम, तुम वो रिपेंटेंस की मोमेंट तक पहुंचो। वो तुम्हारे एक्सप्रेशन से पहचान लेगा कि तुम्हें गिल्टी फील हो रहा है। जैसे ही तुम्हें गिल्टी फील होगा, वो तुम्हें कहीं ना कहीं फांसने की कोशिश करेगा, क्योंकि जो गिल्टी कॉन्शियस है वो तुम्हें रिपेंटेंस की ओर ले जाता है। और जैसे ही तुम गिल्टी फेस करते हो, वो तुम्हारा फेस रीड करता है, क्योंकि शैतान हमारे दिल में नहीं, वो बाहर रहता है। क्योंकि हमारा जो बदन है वो प्रभु का मंदिर है, या प्रभु अंदर रहेंगे या नहीं रहेंगे, क्योंकि परमेश्वर के घर में कोई जबरदस्ती नहीं घुसता, ना स्वर्ग में ना बदन में। लेकिन अगर तुम अलाउड करोगे तुम्हारी बॉडी को इस कदर, तो परमेश्वर ने हमें एक फ्री will दी है कि तुम चूज करो। प्रभु ने बोला है मैंने तुम्हारे आगे जीवन को और मौत को रखा है, और प्रभु ने यह भी कहा है कि जीवन को चूज करो। सो बी केयरफुल कि तुम अपने आप को कैसे ट्रेन करते हो, कैसे डिसिप्लिन करते हो। जबरदस्ती डिसिप्लिन करना वो भी अच्छी बात नहीं है, लेकिन जब इंसान समझता है तभी वो पॉजिटिव होता है और अपने आप ट्रेन होता है। क्योंकि बाइबल में ये लिखा है कि विजडम जो है वो परमेश्वर से आती है, लेकिन तुम्हारी इच्छा अगर वचन की है तो प्रभु भी उसमें एक कदम बढ़ाएँगे, वचन को समझाएँगे और आपो आप आप ट्रेन हो जाओगे। हमें से यहाँ सब लोग, जितने हम लोग यहाँ बैठे हैं, इसमें से किसी को भी कोई एक बड़ा सा नाइफ पकड़ा दे और बोले तुम किसी का भी खून कर दो, मर्डर कर दो, तुम नहीं करोगे। क्यों? क्योंकि तुमने अपने आप को एक डिसिप्लिन किया है और तुम अपनी आत्मा की आवाज को सुनते हो। क्योंकि हम एक प्रोफेटिक ग्राउंड पे है, हमें इस तरह से डिसिप्लिन, हमें ये मौका मिला है, हम खुश नसीब है कि प-, खुदा की गॉस्पेल जो गुड न्यूज है वो हम तक पहुँची है, क्योंकि हम चुने गए हैं। हमारे नाम, अगर तुम्हारे पास गॉस्पेल है आज, अगर तुम ये कहते हो यीशु तुम्हारा खुदा है, तो ये कन्विक्शन खुद यीशु मसीह से है और तुम्हारा नाम जीवन की पुस्तक में लिखा गया है, जो रेवलेशन में कहता है कि जिसके नाम लिखे गए हैं सिर्फ वो ही बचाए जाएँगे। और हम रेवलेशन में पढ़ते हैं कि जो 66 के बारे में लिखा है, बहुत कंफ्यूजन, लोग बोलेंगे कि वो लोग सिर पे, वो अपने सिर पे वो छाप लेंगे, लेकिन परमेश्वर के जो लोग हैं उनके लिए भी लिखा गया है कि जो परमेश्वर का दूत है वो, वो उनके सिर पे भी वो मोहर को लगाएगा।
तुम्हें इस बात को याद करने की जरूरत है कि प्रभु यीशु मसीह आए या ना आए, हमें तैयार रहना है कि चाहे हमारी जर्नी फिनिश हो तो भी प्रभु के साथ हो, और प्रभु अगर आते हैं तभी भी हम यीशु के साथ रहेंगे। हमें ये चीजें याद रखने की जरूरत है कि प्रभु दयालु है, गॉड इज गुड, लेकिन वो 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 हमारे हमारे जज्बातों के साथ नहीं खेलता और वो पाप के साथ नहीं खेलता। प्रभु यीशु मसीह की नजर में जो व्हाइट है वो व्हाइट है, ब्लैक है वो ब्लैक है, वो बीच का रास्ता नहीं चुनता। इसलिए परमेश्वर ने हमें चॉइस दी है, तुम तुम माफी मांग लो मैं माफ कर दूंगा, पर आइदर this side और this side. Revelation में लिखा है या तुम नरम रहो या या तुम ठंडे रहो या तुम गर्म रहो। अगर सिर्फ नर तुम नीम गर्म रहोगे तो मैं थूक दूंगा। फिर ये नहीं कि आज मैं दुआ कर लूं, कल थोड़ा सा चलो कल फिर माफी मांग लेंगे, यीशु तो माफ करते ही है। पर प्रभु ऐसे गेम नहीं खेलते। He knows what he is doing. इतनी बड़ी कुर्बानी दी है, कोई आसान काम नहीं था, उनके लिए भी आसान नहीं था। उन्होंने ये कहा कि खुदा अगर हो सके तो ये प्याला मुझसे हटा ले। यीशु मसीह हमारे लिए मरे, उस रात को उन्होंने पूरी रात उन्होंने नरक में गुजारी, हमारे नाम वहां से मिटाए, क्योंकि पीढ़ियों तक पाप हो चुका था। हम गारंटी नहीं ले सकते, मैं नहीं अपनी गारंटी ले सकती कि मैं कल पाप नहीं करूंगी, मैं इंसान हूँ, मेरे मुझे कंफ्यूज, या फिर मैं अपने आप से भागूंगी या मैं भाग जाऊंगी, पर मैं ऐसा नहीं कि नहीं मैं नहीं करूंगी, not necessary. हो सकता है अपने बच्चों की वजह से इंसान कमजोर पड़ जाता है, because we are in the human body. हमारी एक लिमिटेशन है, हम लिमिटेशन में रहते हैं, हम टाइम बाउंड में रहते हैं, इमोशंस में, जज्बात में रहते हैं। लेकिन जब हम प्रभु के साथ चलते हैं तो प्रभु हमें एक फेवर देता है कि शायद वो टेम्पटेशन हमसे हमसे दूर चला जाए। और वचन ये कहता है कि टेम्प तुम्हारी ताकत के बाहर तुम्हें कोई भी टेम्पटेशन नहीं आएगी। और ये ताकत और ये रिश्ता और ये फेवर सिर्फ और सिर्फ वचन को पढ़ने से मिलेगा, मेडिटेशन से मिलेगा। और हमारा जिस्म ऐसा है, कोई चीज तुम दो दिन कंटिन्यूस करो, तीसरे दिन तुम्हारा बॉडी आपो आप उस चीज को फॉलो करेगा। इसलिए वचन को पढ़ते रहो। तीन दिन तुम स्ट्रगल करोगे टाइम में, चार दिन, पांच दिन, फिर अपने आप तुम्हारी आत्मा तुम्हें ये कहेंगी let's read the word of God, चलो परमेश्वर का वचन पढ़ते हैं। और इसी तरह से तुम्हें ट्रेन करना है, फोर्स करना है, एक वक्त को तय करना है और वचन को पढ़ना है, वचन को याद रखना है। सो मैं तुम्हें मैं आपको यही एंकरेज करना चाहूंगी, जैसे वचन में ये कहता है कि व्यवस्था की ये पुस्तक जोशुआ वन एट में लिखा है, तेरे मुंह से अलग ना हो। तो आप भी ये कोशिश करें, क्योंकि वचन में जो नहीं चलता है, वचन को जो नहीं पढ़ता है, वो प्रभु के राज्य में नहीं जाएगा। कब तक तो हम लोग दूसरों की बातों को सुन सुन के प्रभु का वचन खाएंगे, कब तक हम तैयार रोटियां खाएंगे?
हमें खुद भी चलना है, क्योंकि परमेश्वर को वही लोग पसंद है जो परमेश्वर के लिए काम करते हैं, परमेश्वर के लिए बर्डन रखते हैं। जब वचन को ही नहीं प- उठाएँगे तो प्रभु के काम को कैसे उठाएँगे? सो मैं आज एंकरेज करना चाहूँगी कि आप वचन को पढ़े, मेडिटेशन करें। मेडिटेशन ये है कि जब वचन को पढ़ने के बाद अब आप अपने आप को कनेक्टेड फील करोगे, और जब आप फील करोगे कनेक्शन तो उसी से आपको विजडम मिलेगी, रेवलेशन मिलेगी। तो मैं ये चाहती हूँ कि मेडिटेशन में जाने की कोशिश करें। पहले दस मिनट, दस मिनट तो आपको सारे ख्याल आएँगे बच्चों के, मतलब जो आपको आप सालों से भूल गए वो बंदा भी याद आ जाएगा। क्योंकि जब आप मेडिटेशन में जाते हो तब ये होता है कि तुम्हारा दिमाग खुल जाता है, दिमाग के अंदर सारे दबे हुए ख्याल आ जाते हैं। जो साइकोलॉजी के स्टूडेंट्स है या जो मेडिकल प्रोफेशन से है या फिर जो हम हमसे उम्र में बहुत बड़े, हमारे बुजुर्ग काफी यहाँ बैठे हैं, उनको पता है, क्योंकि हमारे दिमाग में इतनी सारी बातें रहती है। जब हम मेडिटेशन में जाते हैं तो वो ब्रेन एकदम रिलैक्स होने लगता है, वो एक केमिकल को छोड़ता है, क्योंकि ब्रेन को रिलैक्सेशन चाहिए, तो वो सारी चीजों को निकालने की कोशिश करता है ताकि हम उस पर कुछ एक्टिंग एक्ट करें और उससे हम आजाद हो जाए। सो, पहले हमारा फिजिकल ब्रेन जो है वो वो सारी बातों को रिलीज करता है। तो दस मिनट तो ऐसा ही लगेगा कि मतलब हम अपने आप में अपने ख्यालों में खोए हैं। लेकिन जैसे ही तुम ग्यारहवीं, बारहवीं, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन मिनट को हिट करोगे, तुरंत वो जो वचन हमने पढ़ा है फिर वो बाहर आने लगेगा। And then spirit will connect with the spirit, Holy Spirit, और फिर वचन की समझ आएगी आपको। And you will hear word of God, आपको प्रभु की आवाज सुनाई देगी, मे बी नॉट ऑडिबली, लेकिन आप अपने आप के अंदर एक आवाज को सुनोगे जो इसी वचन को आपको एक्सप्लेनेशन देगा। क्योंकि मेरे साथ होता है, मैं वचन को पढ़ती हूँ, मैं जब मेडिटेशन में जाती हूँ, मैं उसी वचन, मेरा ब्रेन जब उसको रिलीज करता है, एंड then I सी कि कोई मुझे उसका जवाब दे रहा है, and I knew it, that's the Holy Spirit, और maybe that's God, और maybe Lord Jesus himself. मैं मेडिटेशन में, इमेजिनेशन में जाती हूँ एंड I can see. मैंने वचन परमेश्वर से सीखा है, परमेश्वर के लोगों से सीखा है, एंड it helped me, क्योंकि वो मुझे मुझे प्रोटेक्शन देता है, मुझे टेम्पटेशन से बचाता है, और मैं फील करती हूँ कि मैं एक परमेश्वर के रैम में रहती हूँ। And he helps others as well. तो मैं आपको एंकरेज करना चाहूँगी कि आप मेडिटेशन करें, और जो वचन हम पढ़ते हैं वो होली स्पिरिट हमें याद कराएगा कि हमें कैसे अप्लाई करना है, तो उसके पालने वाले बने। जैसे एक चोर को पता है मुझे चोरी नहीं करनी है, कोई चोर नहीं चाहता उसका बेटा चोर बने, क्योंकि उसका कॉन्शियस उसको ये बताए कि एक जिंदगी खराब हुई है, दूसरी मत कर, वो उसी का बेटा है, वो उसी का फल है। वैसे ही हमें वचन को उसी वक्त हमसे ही वो वो खराब हिस्ट्री को फिनिश करना है, हमें ही उसको पालना है, क्योंकि हम बच्चों को तो सिखाते रहते हैं, पर कभी-कभी क्योंकि हमें आदत नहीं इसलिए हम नहीं करते।
पर बच्चे अपनी जिंदगी जी के वो अपने आप स्वर्ग में जाएँगे। हम हमारी जिंदगी जी के जिस तरह से हम जिएँगे उसी हिसाब से हम जाएँगे। हो सकता है हमारे बच्चे स्वर्ग में चले जाए और हम नरक में, क्योंकि हमने वो नहीं किया, हमने बच्चों से करवाया है। Every individual soul is responsible. हम, हम सब इंडिविजुअली रिस्पॉन्सिबल हैं हमारे खुद की करनियों के, और हमारे अच्छे कर्म हमें परमेश्वर के पास नहीं ले जाएँगे। वो अच्छी बात है कि हमने उसका सही इस्तेमाल किया हमारे जीवन का, लेकिन सिर्फ और सिर्फ रिपेंटेंस और प्रभु यीशु मसीह का स्वीकार करेंगे, एक्सेप्ट करेंगे और सही जिंदगी प्रभु यीशु मसीह के वचन के हिसाब से चलेंगे तो ही हम जाएँगे, क्योंकि वचन इसीलिए लिखा गया है। किसी ने अपने मन से वचन को नहीं लिखा है। मूसा को भी परमेश्वर ने वो चालीस दिन जब वो आत्मा में गया था, वो सारा उसने देखा आत्मा में और इसने लिखा था। वो पौलुस जो है उसने भी अपनी जर्नी किस तरह से, मतलब जितने भी प्रॉफिट्स हैं उन्होंने अपने एक्सपीरियंस लिखे हैं। खुद यीशु मसीह की बातें भी जिन्होंने देखी है उसने लिखी है। ये सब वचन ये कहता है कि inspired by the Holy Spirit, पवित्र आत्मा से लिखा गया है। तो वचन झूठ नहीं बोलता, क्योंकि अगर वो आत्मा से लिखा गया है तो वो आत्मा में काम भी करेगा, वो आत्मा को ही रिस्पॉन्ड करेगा। इसलिए जब हम मेडिटेशन में जाते हैं, हम अपने स्पिरिट में जाते हैं, और जब हम वचन को याद करते हैं तो स्पिरिट स्पिरिट को रिस्पॉन्ड करता है, इसीलिए वो होली स्पिरिट को अट्रैक्ट करता है, और हम टुगेदर इन the spirit हम वचन को समझते हैं और हम उसमें यीशु मसीह को पाते हैं। और उसी वक्त जितने भी बंद ताले हैं वो खुलते हैं, जितने भी दरवाजे शैतान के हैं वो बंद होते हैं, जितने भी फेवर हमसे, हम पे आने से अटक गई है वो सारी खुलती हैं। So try to do meditation, it will be hard. Maybe पहले दस मिनट, फिर पंद्रह मिनट, फिर बीस मिनट, फिर आधा घंटा, फिर तो आदत ही हो जाएगी। फिर आप इसी तरह से वचन में चलोगे कि आप यीशु को भी देख सकते हो, एंजल को देख सकते हो, और आप वो स्पिरिचुअल एक्सपीरियंस को फील कर सकते हो, जैसे हमारे पास्टर करते हैं, जैसे वो आत्मा में जाते हैं, कैसे वो देख सकते हैं, कैसे ये कहते हैं मैं ये देखता हूँ वो देखता हूँ, क्योंकि उन्होंने अपने स्पिरिट को डिसिप्लिन किया है, ट्रेन किया है उस स्पिरिट रेम में चलने के लिए। तो आप भी कर सकते हैं, क्योंकि बाइबल कहती है कि परमेश्वर किसी इंसान का पक्ष नहीं लेता है, क्योंकि यीशु मसीह ने ये दरवाजा सबके लिए खुला रखा है। लेकिन ये बात ये है कि जो मिठाई की दुकान में जाएगा वही मिठाई मिठाई को खाएगा। तो हमें ये करना है, वचन में जाना है, मेडिटेशन में जाना है, तब हम वचन को भी समझेंगे और यीशु को भी देखेंगे। तो ये मैं अपना एक्सपीरियंस बताती हूँ और बहुत लोगों का है, तो आप भी उसको फॉलो करें। और हमें हमारी ह्यूमन स्पिरिट को जो मेडिटेशन से है, वचन को फॉलो करके हमें उसको ट्रेन करना है, और हमें बार-बार एक ही वचन को पढ़ना है। जैसे हम पास्टर हमें कहते हैं कि पांच बार पढ़ो, सात बार पढ़ो, इक्कीस दिन तक पढ़ो, चालीस दिन तक पढ़ो, पचास बार पढ़ो। क्यों बोलते हैं? क्योंकि हमारा इंसानी, इंसानी दिमाग इतना, अ, बिजी रहता है कि हम वचन को जल्दी भूल जाते हैं, क्योंकि वचन को हम हर तरफ नहीं देखते हैं। वचन एक स्पिरिचुअल वर्ल्ड है जिसको हम देखते नहीं हैं, इसलिए जब हम बार बार वचन को पढ़ते हैं तो वो हमारे दिमाग में बैठ जाता है, और जब हम अंदर बैठ जाता है एक बार, फिर वो स्पिरिट बार बार वो बोलता रहता है। और इसी तरह से हम ये जो स्पिरिचुअल रैम है उसमें हम हम एक्टिव हो सकते हैं। हम जब हम दूसरों के लिए दुआ करेंगे, चाहे वो इंसान प्रभु के साथ नहीं चलता है, फिर भी उसको ब्रेक थ्रू मिलेगा, क्योंकि हमारे अंदर रोशनी आई है। और जब हमारे अंदर रोशनी आई है तो अंधेरा हमारे सामने नहीं टिकेगा। इसलिए वो बंदा अंधेरे में चलता है, लेकिन हमारी रोशनी आने से उसके अंदर अंदर का अंधेरा, यानी कि अगर डीमन है, शैतान है, कोई भी आदत है, उसको छोड़ के भागेगी। इसके लिए क्योंकि हमारी रोशनी के सामने वो खड़ा नहीं रह सकता। सो मेडिटेट करे वचन को, वचन को पढ़े। दूसरों को सुनना है तो सुनते रहे, एक ही चीज को बार बार सुने जब तक वो तुम्हारे अंदर नहीं चली जाती है। क्योंकि हम लोग हम इतने उलझे रहते हैं हमारे रूटीन में कि हम वचन को पढ़ना, उसको सीरियसली लेना भूल जाते हैं। फिर हम यहाँ से सुनते हैं, वहां से सुनते हैं, बस सुनते ही रहते हैं। मतलब कभी कभी हम वर्शिप भी करते हैं, हम बैठे ही रहते हैं, हम गाते ही नहीं, क्योंकि हमें आदत पड़ गई है कि ब्रदर सुनील गाते रहेंगे, बस हम सुनते रहेंगे, जैसे हम महफिल में बैठे हैं। पर महफिल को एंजॉय करना है, कभी कभी तो हम भी गा लेंगे। सो, हमें उसमें ज्वाइन होना है, we have to be part of it. नहीं तो ब्रदर सुनील गाते रहेंगे, यीशु मसीह आएंगे, वो चले जाएंगे, हम वहीं बैठे के बैठे फिर वही ताकते रहेंगे, क्योंकि हम उसका हिस्सा कभी नहीं बने। तो हमें भी वो करना है कि हमें उसमें पार्टिसिपेट करना है, हमें हमें उसको भी सपोर्ट करना है, क्योंकि वो उसी मकसद से आते हैं कि जब मैं गाऊं प्रभु तो तेरे लोग तेरी ओर खींचे। पर अगर प्रभु के लोग प्रभु की ओर भी नहीं खींचेंगे, ब्रदर की ओर भी नहीं खींचेंगे, सिर्फ और सिर्फ बैठे रहेंगे महफिल में, तो फिर हम रह ही जाएंगे। फिर ब्रदर सुनील अपनी जो सर्विस दी है उसकी वजह से तो वो प्रभु के पास जाएंगे, because he has given his best. तो हमें वर्शिप में भी हाथ उठाने हैं, हमें उसमें ज्वाइन होना है, हमें उस रैम में, उस महफिल में चले जाना है, क्योंकि अगर हम उसमें नहीं जाएंगे तो उनकी वर्शिप भी मतलब बेकार है, क्योंकि फिर उसका उस उन्होंने जो मकसद रखा है उस दिन का, जो उन्होंने मेहनत की है, उससे कोई फल नहीं आएगा, ना प्रभु को महिमा मिलेगी, ना उनको कोई क्रेडिट मिलेगा। सो हमें हमारी जो नैया है उसको फेल नहीं होने देना है, हमें भी उसमें ज्वाइन होना है। जो दूसरी बात है वो ये है कि हमें वचन को फॉलो करना है। Be doer of the word, वचन को पालने वाले बने, सिर्फ सुनने वाले नहीं, क्योंकि सुन सुन के तो फिर ऐसा है कि कान का तो काम ही है सिर्फ सुनना, क्योंकि वो एक ही काम करता है। लेकिन हमें बाइबल ने ये कहा कि जब वो सुनता है तो वो विश्वास भी पैदा करता है। अब जब बच्चा पैदा होता है तो वो बच्चे का बच्चा नहीं रहता है। अगर वो बच्चा मतलब वो बच्चा बढ़ता है दिन ब दिन, पर अगर वो बच्चा बड़ा होता है पर उसका दिमाग छोटा रहता है तो हम अपनी एशियन लैंग्वेज में उसको क्या कहते हैं? मतलब इंग्लिश वाले तो अच्छा बोलते हैं, ऑटिज्म बोलते हैं, पर हम एशियन लोग क्या बोलते हैं? पागल। मतलब इंसान बॉडी से तो बड़ा है, दिमाग से छोटा है तो हम बोलते हैं पागल है। तो हमें स्पिरिचुअल पागल नहीं बनना है, क्योंकि उस पे शैतान हम पे हंसेगा, यीशु मसीह पे हंसेगा, हमारी मौकरी करेगा। क्योंकि हम सुनते ही रहते, सुनते ही रहते, पर बस ऐसे ही बैठते, बस पास्टर जी आप बोलते जाओ, आप ही दुआ कर लो पास्टर जी, ब्रदर सुनील आप ही चलो डिक्लेरेशन कर दो, आप ही सारा गाना गा लो, मतलब ये सब गाना बजाने का तो प्रभु ने आप, आप ही को दिया है। Not necessary. हमारी आवाज जब स्पिरिचुअल रेम में जाती है, मतलब मेरी तो आवाज थोड़ी मोटी है, बट I know जब मैं आत्मा में गाती हूँ and I love it, I know it कि माय गॉड नोज it. मुझे आ, मैंने किसी की टेस्टिमनी सुनी थी और केविन जेदा है उसका नाम, मैं आई मैं उनको सुनती रहती हूँ। उन्होंने बोला कि जब वो स्वर्ग में गए थे उनको विजिटेशन हुआ था हेवनली, तो उन्होंने ये बोला यीशु मसीह ने ये कहा था कि फेयरेस्ट लॉर्ड जीसस, वो गाना उनको बहुत पसंद है। जब कांग्रेगेशन, अमेरिकन कांग्रेगेशन ये बहुत गाती है फेयरेस्ट लॉर्ड जीसस, मैंने तुरंत गूगल किया और मैं रोज सुबह ये गाती हूँ, क्योंकि मैंने उनकी टेस्टिमनी सुना तो मैंने सोचा अब मैं भी उनके साथ गाऊँगी। जो क्राउड यीशु मसीह सुनते हैं और खुश होते हैं, मैं भी उनका हिस्सा बनूं। अब मैं तो अमेरिका में नहीं हूँ, मैं अपने घर में हूँ, लेकिन हर रोज सुबह जॉब पे जाने से पहले मैं वो गाती हूँ और मैं भी अपने आप को उसमें शामिल करती हूँ। एंड I love it. मुझे सेटिस्फेक्शन मिलता है और मुझे यीशु से भी वो स्माइल मिलती है कि yes I love it, I love it. और uh, मैं मैं शेयर करूँगी इट्स फेयरेस्ट लॉर्ड जीसस, वो बहुत I think इस ओल्ड हिम्स है, पर वो बहुत अच्छा। और मैं और वो जब मैं गाती हूँ, मैं खुद I feel my self कि मैं भी उसी रैम में जाती हूँ। I I make myself part of it. तो आप भी ऐसा करें जहाँ पे आपको होली स्पिरिट गाइड करता है और कहता है कि तुम भी इसका हिस्सा बनो, then be it. काफी ऐसी टेस्टिमनीज है, I don't feel it कि मैं उसका हिस्सा बनूं, हो सकता है शायद वो किसी और के लिए हो। When Holy spirit मुझे किसी का हिस्सा, कोई भी प्रॉफिट का हिस्सा या कोई भी बनना, आई मैं तुरंत करती हूँ, मैं बुक ऑर्डर करती हूँ, मैं पढ़ती हूँ, because I know it what I spirit ask me to do it. तो आप भी ऐसा करें, मतलब रिस्पॉन्स करें, रिस्पॉन्ड करें, आप उसको रिस्पॉन्स दे, वचन को रिस्पॉन्स दे, होली स्पिरिट को रिस्पॉन्स दे, पास्टर को रिस्पॉन्स दे। समझ में नहीं आता तो बैठ जाओ, क्योंकि होली स्पिरिट एक बार नहीं बोलेगा, वो बोलता ही रहेगा। So you not gonna miss out. So be part of it, be alert, be active. और जो तीसरा प्रिंसिपल है वो ये है giving the word of God first place in your life. वचन को पहली जगह दे।
कमांडमेंट को पहली जगह दे। अगर प्रभु ये कहते हैं कि उठने के साथ तू मेरी वर्शिप कर, वचन ये कहता है अपने खुदा को तू सम्मान दे, वचन ये कहता है कि अपने माँ बाप को सम्मान दे, जहां जहां वो वचन फिट बैठता है, काम पे जाते हो अपने बॉस को सम्मान दे, मतलब चाहे तुम्हारी बनती है नहीं बनती है, कोशिश करो, तुम्हारी कोशिश की वजह से शायद उसका दिल बदले, और नहीं भी बदलता है तो भी don't worry, तुम अपनी चैलेंजेस में से आ जाओ। क्योंकि पौलुस ये कहता है कि खबरदार रहो, कोई तुम्हारा ताज ना ले जाए। हो सकता है वो बॉस ही तुम्हारी चैलेंज हो और उसी चैलेंज के ऊपर तुम्हारा रिवॉर्ड टिका हुआ है। बी केयरफुल, कौन है तुम्हारे आसपास। मतलब फालतू बंदा भी कभी-कभी तुम्हारी चैलेंजेस बन जाएगा, पर हो सकता है वही चैलेंज तुम्हारे लिए फेवर का द्वार हो। तुम्हें कुछ नहीं करना है, सिर्फ वचन को माफ करता करना है, या फिर उससे दूर जाना है, या फिर उसके ऊपर फेवर करना है। परमेश्वर ने सारे काम आसान किए हैं, पर हम इमोशंस में रहते हैं, हम फिजिकल रैम में रहते हैं, इसलिए हार्ड है, because it's to RAMs और it's a temptation. और ये हमारा जो दुश्मन है उसको हम देख नहीं सकते, और जो हमारा प्रभु है उसको भी उस वक्त शायद हम नहीं देख सकते, बट वचन को तो देख सकते हैं। और होली स्पिरिट हमें ये कहता है let it go, और मे भी आपको ये कहेगा कि let us गो, और शायद वो ये कहेगा don't go, stand still and know that I am God. खड़े रहो चुपचाप और खुदा के जलाल के काम देखो। हो सकता है, मतलब बहुत सारे रास्ते हैं, कुछ ना कुछ आपको मिलेगा, but do not let your challenge go waste. तुम्हारी चुनौती को ऐसे ही ना जाने दो। मतलब क्यों जाने दो? बंदा खड़ूस है, बंदा फालतू है, बंदा टाइम पास है, पर अगर वो मेरी चैलेंज है तो मैं तो फालतू नहीं हूं, मैं खड़ूस नहीं हूं, या मैं परमेश्वर की बेटी हूं, मतलब मेरे अंदर ताकत है। मतलब कोई भी जो अगर एनिमल की बात करें, लायन है वो बड़ा है, वो भी इंसान को खाएगा या एनिमल को फाड़ खाएगा, या फॉक्स है छोटा है वो भी वही काम करेगा, या फिर कोई भी, कोई भी मतलब जो, जो ऐसी, ऐसे एनिमल है जो क्रूअल है वो वही काम करेगा। तो चाहे बंदा फालतू हो, पागल हो, बड़ा हो, छोटा हो, अगर उसकी फितरत एक ही है तो हमारी फितरत भी एक ही है कि अगर ये चुनौती परमेश्वर से है या नहीं भी है, हमें अपने कैरेक्टर को नहीं बदलना है और हमें ऊंचा उड़ना है, हमें उस चैलेंजेस के पार जाना है। और हमारा फोकस है वो सिर्फ और सिर्फ वो ताज के ऊपर है, और वो ताज वचन के साथ है, क्योंकि प्रभु का वचन हमारे पाँव के लिए दिए समान है, इस रोशनी है। तो वचन के रोशनी में चलेंगे तो या हम चलते ही रहेंगे, या फिर हम, हम उसको जीत जाएंगे, या जीतेंगे नहीं फिर भी हम हारेंगे भी नहीं।
सो बी केयरफुल, ये जर्नी में हम अकेले नहीं हैं, क्योंकि वचन जिंदा है। मैंने वचन को अपने आप महसूस किया है। जब मैं मेडिटेशन में जाती हूँ, मैं वचन को बहुत पढ़ती हूँ, तब मैं एक प्रेजेंस को फील करती हूँ and I know it's a heavenly presence. और ये मैं अपना एक्सपीरियंस है मेरा। ये, ये जो कमरा है वो मेरा सीक्रेट प्लेस है, मतलब ये जगह ही मैंने उसके लिए बनाई है। ये कमरे में मैं ही रहती हूँ और जब मेरे बच्चे मतलब दे जा, दे नो कि कुछ भी होता है तो ये कमरे में आते हैं, वो खुद दुआ करते हैं और दे नोज because ये कमरे में मैं दुआ करती हूँ। मैंने ये अलग से जगह बनाई है, सबके घर में है नहीं है। मैं, और मुझे एक, पर मैं ये नहीं कहूंगी कि सिर्फ यही कमरा प्रभु का है, क्योंकि मैं ब्रदर सुनील की वो बात कभी नहीं भूली। वो दस के दस कमरे प्रभु के थे, तो मेरे लिए दस के दस कमरे प्रभु के हैं और मैं दस से दस कमरे में प्रभु से मिलती हूँ। पर घर में दूसरे लोग भी है जो अपने अपने कमरे क्लेम करते हैं, तो फिर, फिर मैंने इसको एक अलायदा रखा है कि मैं यहाँ मिलने के लिए आती हूँ प्रभु को। <laughs> बट अदरवाइज पूरा घर प्रभु का है। तो आप वचन को पहली जगह दे, सुबह उठ के ही वचन को पढ़े, जितने वचन याद है उसको आप क्लेम करें और उसी, और आप दुआ करें कि प्रभु मैं सारी बाइबल याद नहीं रख सकती या मेरा दिमाग शायद उतना जोर नहीं देता है मुझे कि मैं याद रखूं, तब आप ये दुआ करें कि प्रभु उस वक्त मुझे गाइड करना, बट then आवाज को भी सुनना कि प्रभु ने आपको उस वक्त उस चैलेंज में क्या बोला है। कभी खामोश रहने को कहेंगे प्रभु, कभी एक्टिंग, एक्ट करने को कहेंगे, या फिर कभी प्रभु कहेंगे कि गो अवे, then follow, क्योंकि तुम जानते हो कि तुमने क्या सुना है। सो बी अलर्ट, चौकन्ना रहो कि परमेश्वर की रूह आपको क्या कहती है। So be careful of that. और जो चौथा प्रिंसिपल है वो है कि word and then listen to your spirit, जो मैंने अभी बोला कि रीड द वर्ड या पवित्र आत्मा की वचन जो कहती है कि तुम्हें क्या करना है, एंड then follow. क्योंकि जब वचन जो हमें कहता है वो हमें क्या कहता है, जो यीशु मसीह ने कहा है। मुझे याद है कि मैंने एक बार फास्टिंग की थी and I was really hungry, मैं काम पर थी और मुझे ऐसा लगा कि मैं कुछ खा लेती हूँ, मतलब टाइम हो गया था। Then I thought कि मैं अभी इसमें से कैसे निकलूं। I was really feeling weak in my body, मैं बहुत कमजोर महसूस कर रही थी। तब मैंने, मुझे एकदम कलाम याद आया कि यीशु ने कहा कि इंसान सिर्फ रोटी से नहीं पर परमेश्वर के वचन से जिंदा रहता है। And I saw it was my challenges. तो मुझे, मुझे लिटरली ऐसा फील हुआ कि शैतान मेरे पास आके मुझे ये कहता है कि खा ले, अभी टाइम हो गया है तो खा ले, अभी थोड़ा सा जल्दी खा लिया तो कुछ नहीं होगा। एंड then मैंने सोचा यीशु मसीह ने तो मरने तक कुछ नहीं खाया था, अगर ये मेरी चुनौती है, अगर मेरे पूरे फास्टिंग का सिर्फ यही एक टर्निंग पॉइंट है जिसमें आइदर मेरा फास्टिंग सक्सेस होगा या फेल होगा, Then I would take the challenge and I will go over it. मर नहीं जाऊँगी and God will give me strength and I did it. मुझे बहुत अच्छा लगा एंड I was surprise कि मतलब कैसे इस तरह से मैं कमजोर पड़ गई। पहले भी बहुत बार ऐसा हुआ है, लेकिन पर्टिकुलरली that moment मुझे वचन याद आया, इंसान सिर्फ रोटी से नहीं परमेश्वर के वचन से जिंदा रहता है। और then I said I have decided to follow Jesus. और उस सिर्फ आधा घंटा था, पर वो घंट मतलब वो मेरे लिए बहुत ही मतलब वो चैलेंजेस था। सारे बाजू फूड थे, फ्रेंड्स थे, and I thought no, I have decided to follow Jesus. प्रभु ने अगर रोटी रोटी को शैतान को बोला मैं तेरी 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 ऑफर को नहीं लूँगी, मैं मैंने उसी नहीं लूँगा, जैसे मैंने भी ये कहा। सो, ये छोटी छोटी चैलेंज छोटी लगती है, लेकिन वो सिर्फ तुम्हारे लिए है। और ये छोटी छोटी चैलेंज मतलब बढ़ते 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 वो उस दिन जब हम जजमेंट के दिन जाएँगे तब हमें उसका रिवॉर्ड मिलेगा, क्योंकि कोई बात ऐसी नहीं है जिसका रिवॉर्ड नहीं मिलेगा। एक आँसू भी किसी के लिए बहाया है तो उसका भी रिवॉर्ड मिलेगा, किसी और के लिए बहाया है, अपने लिए बहाया है, उसका भी रिवॉर्ड मिलेगा। क्योंकि वचन ये कहता है कि देख मैंने तेरे आंसुओं को मेरी कुपी में रखा है, रेवलेशन में लिखा है। और प्रभु हमारी कोई भी डीएनए को वेस्ट नहीं करेगा। आँसू में भी डीएनए है, बालों में भी डीएनए है, हमारे थूक में भी डीएनए है। मतलब हम हम पूरे, और जब हम हम ब्रेकिंग ब्रेड लेते हैं तब तो हम यीशु मसीह के डीएनए को लेते हैं, मतलब हमारे डीएनए चेंज होते हैं, हम स्पिरिचुअल बीइंग बनते हैं। और हमारे डीएनए फिर जो हमारे हेवनली डीएनए से जो लोग स्वर्ग में चले गए, जो प्रभु के प्रॉफिट्स वगैरह हैं, उनके साथ मिलते हैं, क्योंकि हम भाई बहन हैं, भाई बहनों के तो सेम ही रहते हैं। So be careful, be encouraged. वचन को हल्का ना ले, प्रभु को हल्का ना ले, वक्त को हल्का ना ले, चैलेंज को हल्का ना ले। अगर तुम्हारी आत्मा तुम्हें ये कहती है कि तुम ये करो तो करो। उस वक्त खुदा का रूह आपको कहता है कि तुम अभी घुटने पे जाओ, तुम्हारे पास नहीं है कोई जगह। हमारे पास हमेशा टॉयलेट्स रहते हैं जिसके दरवाजे बंद रहते हैं। I do it. अगर मुझे होता है मैं जाती हूँ। परमेश्वर की कोई जगह, सारी धरती परमेश्वर की है, चाहे टॉयलेट भी है तो भी क्या, वो भी परमेश्वर का हिस्सा है। मेरा मैं सिर्फ एंकरेज करना चाहती हूँ कि listen to the spirit and follow it. ये छोटी छोटी बातें अपने आप में छोटी लगती है लेकिन बहुत बड़ी है। ये चैलेंजेस तुम्हारी है। वो छोटे छोटे मोती जो तुम्हारे क्राउन में रखे जाएँगे, वो छोटी छोटी दुआएँ तुम्हारे क्राउन में रखे जाएँगे, वो छोटी छोटे वचन को फॉलो किया हुआ यीशु मसीह के शब्द को लिया है, वो तुम्हारे क्राउन में। क्राउन ऐसे ही नहीं कि परमेश्वर ने तुम्हारे लिए सोने चांदी से बनाए, तुम्हारे अपने कर्मों से बने हुए, सजे हुए, तुम्हारी अपनी बातों से, अपनी जिंदगी से सजाएँगे वो।
जैसे मिस इंडिया रहती है, उसका क्राउन अलग रहता है, रनर अप का अलग रहता है। वो किससे है? अपनी ब्यूटी से, उसकी बातों से, उससे उसको मिलता है। वैसा ही हमारा है। हम जिंदा परमेश्वर है, हमारे अच्छे काम, हमारे परमेश्वर के साथ चलने, हमारी रोज बरोज की बातें, हमारा मेडिटेशन का टाइम, हमारी चैलेंजेस, मतलब परमेश्वर को सबसे अच्छा वो लगता है जब हम चैलेंजेस के ऊपर आते हैं, जब हम छोटी छोटी उन उन टेस्टिमनीज को हम शेयर करते हैं, या हम छोटी छोटी वो चीजों को मतलब नहीं करनी चाहिए, फिर करने का मन करता है, फिर नहीं करते, वो छोटी छोटी चैलेंजेस से जब ऊपर आते हैं and we get the clap, मतलब एंजल्स हमारे लिए क्लैप करते हैं, यस you did it, क्योंकि वो हमारा हिसाब किताब रखता है। तो कौन सी कौन सी बातें ज्यादा लिखी है, जो हमने गलतियां की है वो, या हमने रिपेंटेंस किए हैं वो, या हम चैलेंजेस है, क्योंकि जो रिवॉर्ड है वो चैलेंजेस के हैं। माफी तो सबको मिली है, प्रभु ने सबको दी है, वो मुफ्त मिली है, हमने उसके लिए कुछ नहीं किया, परमेश्वर ने अपना सब कुछ दिया है। लेकिन to come over the challenges, that credit to God, that's giving a smile to God. So be like, जब हमारे बच्चे अच्छा करते हैं हमें कितनी खुशी मिलती है, हमारा दिल कितना भर जाता है। वैसे ही जब हम चैलेंजेस से पार आते हैं, उस वो भी वचन से परमेश्वर के मुंह पे हम मुस्कान लाते हैं, उसको ऐसा लगता है my child did it, और उनको खुशी मिलती है। परमेश्वर को खुशी देना it's the biggest thing in the life, try to do it. और जो आगे का जो हमारा जो एक आखिरी है जो हमें डिसिप्लिन करना है, वो ये है कि हम दुआ करें, हर वक्त दुआ करें, सिर्फ अपने ही लिए नहीं दूसरों के लिए दुआ करें। और मैं एक टेस्टिमनी के साथ, मतलब मेरी नहीं है, वो कह के खत्म करूंगी, क्योंकि मैं ये नहीं चाहती कि मैं बहुत कुछ कहूँ और आप कुछ भी याद ना रखें। एक लोरी डिटो करके है, मैंने यूट्यूब पे उनकी टेस्टिमनी सुनी थी, जिनको हेवनली विजिटेशन हुआ था और हेल का भी हुआ था। जब वो हेल में गए, परमेश्वर उसको लेके गए। मतलब जो पांचवी बात है वो आसान नहीं है, ना मेरे लिए ना आपके लिए। वो ये है कि हम कभी-कभी माफ करने में हम बहुत कठिनाई महसूस करते हैं। मैं खुद उस चैलेंजेस से जाती हूँ, अभी भी जब मैं वो बातें याद करती हूँ मुझे भी हर्ट होता है। And I said Lord give me grace that I grow out of it, कि आप माफ करें, क्योंकि कोई भी बंदा चाहे कितना भी अच्छा हो, अगर उसने किसी को माफ नहीं किया है तो उसके गुनाह भी फिर वहीं के वहीं रहेंगे, और जिसके गुनाह माफ नहीं हुए हैं वो स्वर्ग में नहीं जाएगा। क्योंकि जब गुनाह माफ होते हैं तो हम अपने पापों से धुलते हैं, जो पाप से धुला हुआ है यीशु मसीह के खून से वही स्वर्ग में जाएगा। जैसे हम बिना नहाए कहीं अच्छी जगह पे नहीं जाते, वैसे ही बिना नहाए यीशु मसीह के खून में अगर हम नहीं नहाते हैं तो हम स्वर्ग में नहीं जाएंगे। लेकिन हम किसी को माफ नहीं करेंगे तो वो भी बंदा अटक जाएगा, वो भी स्वर्ग में नहीं जाएगा, और उसकी वजह से हम भी नहीं जाएंगे, क्योंकि हमारा हिसाब किताब बाकी है। और हो सकता है हमारी सांसें खत्म हो जाए और वो किस्सा वहीं का वहीं रह जाए, and then it will be too late. So माफ करें, क्योंकि unforgiveness can keep you away from God, away from the blessing. तुम्हारी पीढ़ियों तक वो ब्लेसिंग अटकेगी और वो जिसको नहीं किया है उसका भी आधा अधूरा रह जाएगा। सो फॉरगिव, फॉरगिवनेस, माफ करना वो बहुत बड़ी बात है। सिर्फ माफ करने के लिए यीशु मसीह हमारे लिए मरे थे, सिर्फ माफ करने के लिए। माफी किससे? परमेश्वर से। मैं भी स्ट्रगल करती हूँ, लेकिन मैं प्रभु परमेश्वर से वो ग्रेस को मांगती हूँ। पर जब मैं मेडिटेशन करती हूँ मेरे लिए आसान होता है, क्योंकि प्रभु इतनी सारी बातें, अच्छी अच्छी बातें कहते हैं जिससे मुझे एंकरेजमेंट मिल, जैसे कोई बच्चे को रोता है, हम अच्छी अच्छी चीजें देते हैं तो वो बच्चा जल्दी भूल जाता है। वैसे ही परमेश्वर हमें फिर अच्छे अच्छे वचन देते हैं, हमारे साथ बात पर्सनली वो हमें काउंसलिंग करता है and we grow out of it. क्योंकि मैंने भी वो, मैं बहुत इमोशनल हूँ, मैं रोती भी जल्दी हूँ, मुझे गुस्सा भी जल्दी आता था। I was a very sensitive person क्योंकि मेरी लाइफ जर्नी ऐसी रही है। बट then slowly gradually परमेश्वर मुझे उसमें से ले आए। I can take it now. मैं दूसरों को देख सकती हूँ, मैं उसकी बातें सुन सकती हूँ, मैं उसके अप्लाई या एक्टिवेशन या उसका एक सॉल्यूशन ला सकती हूँ। But that did not happen straight away. परमेश्वर के वचन पे चल के मेडिटेशन करके मुझे ये मिला है। सो अनफॉरगिवनेस आखिरी बात थी कि उस वो आपको यीशु मसीह से, वचन से, ब्लेसिंग से, आपके बच्चों की भी ब्लेसिंग मिस होगी और आप, आपके पेरेंट्स की भी ब्लेसिंग मिस होगी। सो, ये एक चीज को फॉलो करना। So I come back to the testimony जो मैंने लॉरी डिटो की बोली थी मैंने, उसने अपने आप को नर्क में पाया और वो खुद एक पास्टर थी। उसने ये बोला कि प्रभु मैं नर्क में क्यों हूँ? तो परमेश्वर ने बोला उसको, यीशु मसीह ने, कि क्यों ना हो। पर उसने बोला कि प्रभु मैं तेरा वचन शेयर करती हूँ, मैं टेस्टिमनी शेयर करती हूँ, मैं तू जानते हैं मेरा कांग्रेगेशन कितना बड़ा है। God says, but that there is one thing that you could not do it is unforgiveness. अगर इस बीच में तेरी मौत आती है तो this is your place, because मैंने तो बहुत कुछ तैयार किया है लेकिन लोग तैयार नहीं हैं। बोले मैं रो रहा हूँ क्योंकि मैंने सबके लिए मेंशन बनाए हैं, सबके लिए मैंने जगह तैयार की है जिस तरह से वचन कहता है, पर लोग तैयार नहीं हैं, वो अपनी चीजों को छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। And she was shocked. Then she knew it in her heart straight away, क्योंकि जब तुम स्पिरिचुअल रेम में जाते हो तो कोई वहां पे इफ्स एंड बट्स नहीं होता, कोई भी वहां पे मतलब ऐसी कोई चीज, कोई कंफ्यूजन नहीं है, सब कुछ क्लियर रहता है। You see yourself कि कहाँ तुम गलत हो और तुम कन्विंस भी होते हो। And she said I know Lord what it is. And प्रभु ने उसको ये बोला कि तू भी माफ कर और दूसरों को भी बोल, चाहे तू प्रॉफिट है, चाहे तू पास्टर्स है, चाहे तू मेरा अच्छा काम करता है, लेकिन अगर तेरे अंदर कोई कमी है तू मेरे स्वर्ग के राज्य में नहीं आ सकती, because that's the heavenly law. And God says, if I have forgiven you, then you have to forgive. But if you don't forgive, तो फिर मेरी forgiveness तेरे ऊपर नहीं ठहरेगी। And she said it was hard. She said, I have seen the Christian people जो इस प्रिंसिपल से चूक गए हैं कि प्रभु ने तुम्हें माफ किया है और तुमने नहीं। और and then she straight away remember Bible में वो जो पैसेज था कि किसी ने एक का जो उसका कर्ज था उसने माफ किया, लेकिन जब वो आगे गया उसने दूसरे को माफ नहीं किया और बाद में उसको जेल में डाला गया। एंड she understood वो principle, I understood myself, और मेरे लिए भी मैं खुद भी डर गई और मैं सब याद करने लगी कि God is there anything. And then उसने फिर वो भी देखा कि कहाँ कहाँ वो गलत थी, and God has given her opportunity. Now this testimony is opportunity for us as well कि हम भी अपने आप को उसी मिरर में देखें कि कहाँ कहाँ हम गलत है, क्योंकि ये अपॉर्चुनिटी जो है, ये जो मैसेजेस हम शेयर करते हैं वो इसीलिए है कि हम एक दूसरे को परमेश्वर की ओर खींचे। तो आप भी एक दूसरे अगर माफ नहीं किया है तो माफ करें। कुछ कुछ एक्सपीरियंस ऐसे होते हैं जो घाव हमारे नासूर बन चुके हैं, तो आज हम उसी के लिए दुआ करते हैं कि प्रभु उस नासूर को मिटा दे, वो कहानियों को भुला दे, ताकि हमारे लिए माफ करना आसान हो, ताकि आप आजाद हो, आपके बच्चे आजाद हो, और जिस पर्सन ने आपका गुनाह किया है वो भी आजाद हो। तो हम इस चीज को आगे रखेंगे कि हम मेडिटेशन करें, वचन को पढ़े, वचन को पालने वाले बने, और हम वचन को पहली जगह दें, हम दूसरों को माफ करें। कोई भी गुनाह ऐसा नहीं है कि परमेश्वर माफ नहीं करता है, लेकिन एक अनफॉरगिवनेस है जो हमें करना है। बाकी सब खुदा बोलते हैं कि अगर आपने व्यभिचार किया है, चोरी की है, खून किया है, मतलब जो भी कुछ भी आपने गलत किया है, you confess to me and I will forgive you. But अगर किसी का गुनाह आपने माफ नहीं किया है, then ball is in your court, where you want to go. चुनौती आपकी है, वो चैलेंज आपकी है। It is hard, मेरे लिए भी हार्ड है कि प्रभु मैं क्या करूँ, but it's not that hard. जब हम वचन में डूबते हैं तब वो सारी बातें फालतू लगती है और ऐसा लगता है पता नहीं मैं क्यों उसमें अटकी थी, और because मैं वचन के साथ नहीं चलती थी इसीलिए मैं वहां अटकी थी। जितना वचन में चलोगे, वर्शिप में एंग्रोस होगे, दुआ में जाओगे, जितनी दुआ दूसरों के लिए करोगे उतनी अपनी दुआओं की जवाब बिना मांगे आएगी। और हमेशा एक बात याद रखना, चाहे दुनिया में कितना भी बड़ा घर हो, कितने भी पैसे हो, कितने भी बच्चे हो, कितनी भी कामयाबी हो, उसका एक अंत है। वो नहीं भी होगा तो भी बंदा स्वर्ग में जाएगा। लेकिन अगर आपके पास यीशु मसीह नहीं है, कैरेक्टर ऑफ यीशु मसीह नहीं है, आपने बाइबल सही से नहीं पढ़ा है, तो भी फेल हो जाओगे, क्योंकि बिना पढ़े कोई भी इंसान एग्जाम नहीं दे सकता। अगर बाइबल नहीं पढ़ा है, वचन कहता है वचन को पढ़ो, अगर नहीं पढ़ा है तो भी हिसाब देना पड़ा है पड़ेगा कि क्यों नहीं पढ़ा। तुम्हारे पास इनफ वक्त था दूसरी चीजों के लिए, प्रभु के वचन को तुमने क्यों तुच्छ माना, क्यों अपने पढ़ा नहीं। वचन को पढ़ो, बार बार एक ही वचन को पढ़ो, जैसे पास्टर एंकरेज करते हैं, वचन को अंदर जाने दो, पूरे वचन को पहन लो, चलती फिरती बाइबल बन जाओ। जरूरी नहीं है कि बाइबल का बस बस यही कहते रहो मुझे बाइबल आती है, नो, पर वो ही तुम्हारी पाँव के लिए रोशनी बनेंगे। हर वक्त तुम्हारे पास जवाब होगा अपने लिए, दूसरों के लिए। चैलेंजेस आएगी तो स्ट्रेंथ रहेगी, और प्रभु ये कहेंगे तुरंत कि इंसान सिर्फ रोटी से नहीं परमेश्वर के वचन से जिंदा रहता। अगर वचन ही हमारे अंदर होगा तो चैलेंजेस के पार होने के लिए हमें स्ट्रेंथ रहेगी।
और नाउ जो लॉरी डिटो जब वो हेवन में गई थी तो उसने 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 दो तीन कमरे देखे, मतलब उसको बहुत, उसको फिफ्टीन विजिटेशन हुए हैं। आप उसकी बुक मंगा सकते हैं, हेवनली विजिटेशन। वो जो औरत है उसका नाम है लॉरी डिटो, आप उसकी अमेज़न से बुक मंगा सकते हैं। तो उसने ये कहा कि जब वो हेवन में गई तो पहले एक कमरे में गई जहाँ पे यीशु मसीह बहुत उदास थे और रो रहे थे। And she said, Jesus Lord, why you crying? और वो ये कहते कि जो बच्चों पे जुल्म होता है, जो मासूम बच्चे हैं, जो ट्रैफिकिंग है, अब्यूज है, मारते हैं, सेक्स अब्यूज, ड्रग्स अब्यूज, मतलब ऑल सॉर्ट्स ऑफ अब्यूज, उन यीशु मसीह को बहुत दुख लगता है। और जो पेरेंट्स अपने बच्चों को वचन नहीं सिखाता है, जो उनके पास है, जो ये कहते हैं बड़ा होके सीखेगा, बड़ा होके करेगा, नो, वो उसकी जिम्मेदारी नहीं। बड़ा तो वो वैसे भी होगा, पर दिमाग से छोटा, स्पिरिचुअली पागल। पर उसको बनाने वाला कौन है पागल? क्योंकि पेरेंट्स उनको सब कुछ देते हैं पर वचन के लिए फोर्स नहीं करते हैं। क्यों वचन के लिए फोर्स नहीं करते? क्यों उसके ऊपर छोड़ते हो? बच्चों को वचन सिखाओ। मैं अपने बच्चों को ये कहती हूँ कि सुबह बिना पढ़े घर के बाहर कदम नहीं रखना है, चाहे लेट हो जाते हैं तो हो जाओ, स्कूल में डिटेंशन होता है तो होने दो, एक दिन तुम लेट होगे, दूसरे दिन तुम अपने आप का टाइम मैनेज करोगे। मेरी माँ ने मुझे ये सिखाया था, बिना प्रार्थना किए, बिना वचन को पढ़े बाहर कभी मत जाओ। आज मैं इतनी बड़ी हूँ, मैं खुद फॉलो करती हूँ, मेरे बच्चे फॉलो करते हैं, और मैंने, मैं अकेली नहीं करती, सब, मैंने बहुत सारे मेरे क्रिश्चियन फ्रेंड्स देखे हैं। हमारे गुजरात में भी ये काफी एक लॉ है, ये मतलब सारे क्रिश्चियंस करते हैं। और मेरा मानना है कि मतलब जहां जहां हमारे क्रिश्चियन समाज है, पाकिस्तान में, इंडिया में, यहाँ पे भी जितने सब करते हैं। And I, I do feel good because we are part of one and we following the same godly culture. हमारा कल्चर एक ही है, जीसस कल्चर, और इसीलिए हम प्रभु यीशु के साथ चलते हैं। तो मैं यही कहना चाहूंगी, बच्चों को सिखाओ। ग- अगर बच्चा गलत रास्ते पर गया, उसके पास वचन नहीं था, तो चाहे तुम प्रभु में कितने भी होंगे, you will be the one who is gonna be punished, not the child. और प्रभु यीशु मसीह को बहुत बुरा लगता है कि बच्चे know technology but they don't know the word. उनको पता भी नहीं उनके जीवन साथी कैसे चुनना है, को ये भी नहीं पता कि उनको टेक्नोलॉजी को कैसे यूज करना है। और फिर सारे पेरेंट्स मतलब जितने भी हैं वो ये सोचते हैं अब मेरे आत्मा का क्या होगा, और बच्चे और भी पीछे जाते हैं। Train your children, pray for others children. दूसरे पेरेंट्स जिसके बच्चे प्रभु में नहीं है या उनके माँ बाप नहीं है, आप उनके लिए प्रार्थना करो कि प्रभु उनके लिए दरवाजा खोले। क्योंकि प्रभु ने जाते जाते ये कहा कि तुम परमेश्वर को दुआ करो कि वो लेबरर को भेजे। हम प्रार्थना कर सकते कि प्रभु तो उनकी जिंदगी में किसी न किसी को भेज। सो, मैं ये कहती हूँ कि आप दुआ करो। एक वो कमरा था जहां यीशु मसीह बहुत दुखी होते हैं, एक दूसरा कमरा था जहाँ पे परमेश्वर बैठे थे, फादर गॉड बैठे थे, और जहाँ पे कोई कोई लोग, मतलब जो हम लोग जैसे दुआ करते वो लोग थे, उनकी आवाजें आ रही थी, जोर जोर से आ रही थी और प्रभु को कमांड कर रहे थे, प्रभु तो ये कर, अभी कर, ये कर। उसने ये बोला कि उनके जितना जोर से वो चिल्लाते थे उतना ही वो धुआँ धुआँ उनके बीच में आ रहा था। मतलब उनको फियर ऑफ the Lord नहीं था और वो रिस्पेक्टिवली प्रभु से बातें नहीं करते थे। वो सीधा परमेश्वर की, प्रभु तू अभी ये कर, तू अभी वो कर। एंड जीसस ने उनको ये बताया कि ये परमेश्वर के साथ सब कुछ हक से मांगते हैं, लेकिन जो परमेश्वर की तरफ उनका रेवरेंस या उनका जो फियर ऑफ the Lord या जो रिस्पेक्ट होना है वो नहीं है, उसकी वजह से ये बादल उनके और प्रभु के बीच में आ रहे हैं, उनकी आवाज मतलब आगे जा ही नहीं रही है। और एक तीसरा कमरा था जहाँ पे वर्शिपर्स थे और वो जोर जोर से गाते थे, हाथ उठा उठा के गाते थे। मैंने उस वक्त ब्रदर सुनील को याद किया था, हम सबके जितने भी हम लोग हैं हम सबको मैंने याद किया था कैसे हम तो बोले कि उनकी आवाज इतनी गूंज रही थी कि वो सारे बादल हट रहे थे और वो धीरे धीरे परमेश्वर की ओर जा रहे थे। And it was so amazing. मतलब हाथ उठा के दुआ किया करो या फिर वर्शिप किया करो, क्योंकि उसी से परमेश्वर खुश होता है। बोलते मांगने, हमारी दुआ मांगने वाली लंबी होती है, वर्शिप वाली छोटी रहती है। जो वर्शिप से ही सारे दरवाजे खुलते हैं। That's a secret कि वर्शिप जो है या वचन का पढ़ना है, वो ही सारे दुआ हमारे और परमेश्वर के बीच से जो है वो उसको हटाता है, वो दूरियों को वो कम करता है। सो आज मैं वही एंकरेज करना चाहूँगी, अगेन एंड अगेन मेडिटेशन करें, वचन को बार बार पढ़े, टेक्नोलॉजी का सही इस्तेमाल करें, बार बार सिर्फ और सिर्फ वचन को सुने, पढ़े, बच्चों को सुनाए और वचन को पालने वाले बने। अपनी आत्मा जब परमेश्वर के साथ कनेक्ट होती है, वचन जो तुम्हें याद दिलाता है वो ही करे और दूसरों को माफ करे। और हेवनली और हेल की टेस्टिमनी को जरूर सुनिए, क्योंकि वो हमारे लिए है। अगर वो कोई इंसान वहाँ जाके आता है एक्सपीरियंस लेके, तो हमारे लिए आता है। तो उसको सुने, वचन को पढ़े, बाइबल को पढ़े, सिर्फ सिर्फ बाइबल को फोन में ना पढ़े, कभी-कभी बाइबल को भी उठा के सिर्फ और सिर्फ बाइबल को पढ़े, ताकि होली स्पिरिट आप आपके साथ कनेक्ट हो सके एंड आप होली स्पिरिट की आवाज को सुन सके। Train your ears to listen the Holy Spirit, train your spirit to follow the Holy Spirit. और आप वचन से भर जाए, वचन से चले, वचन से जीते, चाहे अमीरी आए या गरीबी आए, चैलेंजेस याद रखिए आपका ताज आप ही के हाथ से बुनेगा। छोटी छोटी चैलेंजेस, छोटी छोटी फॉरगिवनेस, वो सारे डायमंड्स बनेंगे और वो ही ताज आपके लिए आएगा। सो बी केयरफुल, अपने ताज को बेस्ट बनाइए, सारी चैलेंजेस को उठाइए, चाहे छोटी हो या बड़ी हो, बाइबल के प्रिंसिपल को फॉलो करें। वन लास्ट थिंग is, व्यवस्था की ये पुस्तक तेरे मुँह से कभी अलग ना हो। यीशु मसीह के नाम में, आमीन।